Good morning children. आज हम नैतिक शिक्षा बुक से पाठ नौ yogiraj Shri Krishna पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, तुम लोगों ने ज़रूर Shri Krishna के बारे में सुना होगा। श्री राम की तरह उन्होंने भी इस धरती पर जन्म लिया था और वैदिक धर्म उन्हें yogiraj मानता है, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे रूपों में यहाँ पर अपना काम किया। चलो देखते हैं तुम्हारे पाठ में Shri Krishna के बारे में क्या दिया हुआ है। अवतार एक सम्मानित उपाधि है। यह उपाधि जनता प्रदान करती है। यह उपाधि महापुरुषों को प्रदान की जाती है। अवतार, बच्चों तुम लोगों ने सुना होगा कि Shri Krishna को विष्णु का अवतार कहा जाता है। अवतार, अवतार मतलब उनका रूप, ठीक है। ऐसे तो वैदिक धर्म मूर्ति पूजा को नहीं मानता है, लेकिन चूंकि Shri Krishna का जन्म इस धरती पर हुआ था इसलिए Shri Krishna को हम लोग मानते हैं और ये भी मानते हैं कि उनमें ईश्वर का कुछ अवतार है, कुछ अंश है, कुछ रूप है। क्यों जनता ने उन्हें ये उपाधि क्यों प्रदान की, क्यों उन्हें एक अवतार माना? तो उपाधि क्या होती है बच्चों? उपाधि महापुरुषों को प्रदान की जाती है, यानी अवतार होने का अवसर महापुरुषों को, उनमें अगर कुछ अलग देखा जाता है, कुछ स्पेशल देखा जाता है, तब लोग उन्हें अवतार कहने लग जाते हैं कि ये तो ईश्वर का अवतार लगता है, ये महापुरुष है। आधुनिक युग में भी जनता द्वारा महापुरुषों को इस जैसी कुछ उपाधियां दी गई हैं। और तुम लोगों ने देखा होगा कि हम लोग किन्हीं महापुरुषों के नाम के अलावा भी उन्हें अलग नाम दे देते हैं, अलग उपाधि दे देते हैं और उसी नाम से उन्हें जाना जाता है। जैसे तुम लोगों ने सुना होगा कि आजकल भी गांधी जी, जिन्होंने कि इस मॉडर्न एज में जन्म लिया था, आधुनिक युग में जन्म लिया था, Shri Krishna का तो जन्म इस युग में नहीं, द्वापर युग का कहा जाता है, लेकिन महात्मा गांधी का जन्म इसी युग का है। तो महात्मा गांधी को हम लोग बापू के नाम से जानते हैं। बापू भी उन्हें उपाधि दी गई, उनके कामों को देखकर वो इतने बड़े महापुरुष थे, इसलिए उन्हें प्यार से लोगों ने बापू बुलाया। जयप्रकाश नारायण को लोकनायक की उपाधि दी गई। हंसराज जी को महात्मा, महात्मा की उपाधि दी गई। तुम लोगों ने सुना भी होगा, महात्मा हंसराज कहते हैं उन्हें हम लोग। पुरुषोत्तम दास टंडन को राजर्षि बुलाया गया तथा सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि दी गई। ये उपाधियां इन लोगों को किसी सरकार ने नहीं दी, फिर किसने दिया बच्चों? इन्हें जनता ने दिया। क्यों? अपने जीवन में जो महापुरुष ईश्वरीय गुणों को अपने जीवन में उतार लेते हैं उन्हें जनता क्या कहती है? अवतार कहती है। अवतार ईश्वर नहीं होते, लेकिन उनमें ईश्वरीय गुण जरूर पाया जाता है। वे ईश्वरीय गुणों का साकार रूप होते हैं, यानी साक्षात किसी इंसान में तुम्हें ईश्वर में जो जो गुण हम लोग देखते हैं कि जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हो, बहुत साहस हो, जिसमें सबकी मदद करता हो, अच्छे बुरे का ज्ञान हो, वो सारे गुण इन लोगों में, इन अवतार में, इन महापुरुषों में होते हैं। और श्री राम और Shri krishna दोनों ही ईश्वर के अवतार माने जाते हैं। हम श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं, Shri krishna को yogiraj कहते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम इसलिए कि श्री राम ने एक मनुष्य के रूप में धरती पर जन्म लिया था और उन्होंने मनुष्य होने की सारी मर्यादा, चाहे वो बेटे के रूप में हो, पति के रूप में हो, राजा के रूप में हो, निभाई थी। और Shri krishna को yogiraj इसलिए कहते हैं हम लोग कि Shri krishna जो है उन्होंने बहुत सारी लीलाएं दिखाई थी इस धरती पर। और जो योगी पुरुष होते हैं बच्चों, वो बहुत सारी लीलाएं करते रहते हैं। लीलाएं यानी हम लोगों को कलाकारी दिखाते हैं, अचानक कुछ भी कर दिया, हम लोग को पता, तुम लोग आजकल देखते हो ना जादू, बस उसी टाइप से लीला भी एक तरह का जादू हुआ। और जो योगी पुरुष होते हैं उनके लिए वो जादू के ही समान है। तो तुम लोग देखते होगे कि Shri krishna को अगर तुम लोगों ने देखा होगा टीवी सीरियल्स या अगर महाभारत की कहानियाँ सुनी होंगी तो तुम लोग जानते होंगे कि Shri krishna ने बचपन में या बड़े होकर भी बहुत सारी यौगिक क्रियाएं की थीं, यानी कि लीलाएं की थीं। Shri krishna की माता देवकी और पिता वसुदेव थे। वे दोनों राजा कंस की जेल में थे। और जैसा कि हम जानते हैं कि Shri krishna की माता जो थी वो देवकी थी, जो कि महाराज कंस की बहन थी, लेकिन महाराज कंस ने उन्हें और उनके पति को जेल में डाल दिया था और इसीलिए Shri krishna का जन्म भी जेल में ही हुआ था।
लेकिन Shri krishna का पालन पोषण कहाँ हुआ था? उनका पालन पोषण यशोदा और नंद ने किया था। बड़ा होने पर Shri krishna ने कंस को मारकर अपने माता-पिता को जेल से छुड़ाया। और जब Shri krishna 11 वर्ष के हुए थे बच्चों, तब उन्होंने कंस को मारा था और मारकर अपने माता-पिता को यानी कि देवकी और वसुदेव को जेल से छुड़ा लिया था। और कंस जो थे वो Shri krishna के मामा थे, जैसा कि हम बता चुके हैं पहले ही। उसने अपने पिता krishna के नाना उग्रसेन को जेल में डालकर उसका राज्य छीना था। और कंस इतना बदमाश था कि उसने अपने पिता को, यानी देवकी के भी पिता थे वो, और उस समय राजा थे मथुरा के राजा उग्रसेन, उनको जेल में डाल दिया था और फिर राजा बन गया था कंस। और फिर उसने अपनी बहन को और उसके पति को भी जेल में डाल दिया था, जहाँ krishna का जन्म हुआ था। तो krishna ने राजा उग्रसेन को छुड़वाया और फिर से उन्हें राजा बना दिया। महाभारत के युद्ध में Shri krishna अर्जुन के सारथी रथवान बने। और महाभारत का युद्ध कौन नहीं जानता है कि अर्जुन का रथ महाभारत के युद्ध में Shri krishna खुद चला रहे थे, वो खुद सारथी थे। सारथी मतलब रथ चलाने वाला। अर्जुन ने अपने संबंधियों को युद्ध में मरने के लिए आए हुए देखा, वह मोह में पड़ गया। Shri krishna ने उसे गीता का उपदेश दिया। और ऐसा हुआ कि जब युद्ध करने के लिए अर्जुन पहुंचा मैदान में, तो जब उसने देखा कि दूसरे पक्ष के लोगों में सिर्फ और सिर्फ उसके रिलेटिव हैं, उसके रिश्तेदार हैं, संबंधी हैं सभी, तो वो युद्ध छोड़कर जाने के लिए तैयार हो गया। उसे मोह हो गया कि मैं अपने लोगों को कैसे मार दूं। उस वक्त बच्चों Shri krishna ने उसे गीता का उपदेश दिया था, जो श्रीमद् भगवत गीता के रूप में हम लोगों को बुक में पढ़ाया जाता है या हम पढ़ते हैं। Shri krishna की नीति का सहारा पाकर पांडवों ने युद्ध में विजय पाई और ये Shri krishna ही थे जिनकी बातों को मानकर पांडवों को युद्ध में विजय मिली। और Shri krishna का चरित्र आदर्श चरित्र है। Shri krishna बुरे के साथ बुरे थे और अच्छे के साथ अच्छे थे, इसलिए उनका चरित्र आदर्श चरित्र है। आदर्श चरित्र हम उसे कहते हैं जो मानने योग्य हो, यानी जिसके चरित्र पर, जिसके पद चिन्हों पे चला जा सकता है, उनके तरह बना जा सकता है। और Shri krishna का चरित्र वैसा ही था। चलो अब अभ्यास देख लेते हैं हम लोग। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। यहाँ कुछ शब्द भी दिए गए हैं। हम महात्मा गांधी को डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? बापू। जयप्रकाश डैश कहलाते थे। जयप्रकाश क्या कहलाते थे?
लोकनायक। जयप्रकाश नारायण क्या कहलाते थे? लोकनायक कहलाते थे। पुरुषोत्तम दास टंडन राजर्षि माने जाते थे। नेताजी नाम से सुभाष चंद्र बोस समझा जाता है। डैश एक सम्मानित उपाधि है। अवतार एक सम्मानित उपाधि है। Shri krishna की माता का नाम देवकी था। अच्छा, इसमें देवकी, हाँ देवकी तो दिया है बच्चों। Shri krishna की माता का नाम देवकी था। Shri krishna का पालन माता यशोदा ने किया था। हमेशा याद रखो, उनको जन्म देने वाली माँ देवकी थी, लेकिन उनका लालन पालन माता यशोदा ने किया। Shri krishna ने गीता का उपदेश अर्जुन को दिया। जब युद्ध करते समय, युद्ध के लिए जब वो पहुंचे मैदान में और उन्हें मोह हो गया, वो युद्ध छोड़ने के लिए तैयार थे अर्जुन, तब Shri krishna ने उन्हें गीता का उपदेश दिया। और गीता में ही ये लिखा हुआ है कि हमें सिर्फ कर्म करना चाहिए और फल की चिंता नहीं करनी चाहिए। काम करना ही हमारा कर्तव्य है। हमें अच्छा मिलेगा बुरा मिलेगा उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए, बस सही काम करना चाहिए। ठीक है बच्चों, उम्मीद है कि ये पाठ तुम्हें अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और अभ्यास भी तुम्हें समझ में आ गया होगा। तुम अपने कॉपी में कर सकते हो। अगर तुम्हें ये पाठ अच्छा लगा, Shri krishna की कहानी अच्छी लगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, Like, Comment और Share करना मत भूलना, और हाँ, bell icon तो ज़रूर दबाना। Thank you.